जब ये साइंस इतनी डेवलप नहीं हुई थी हमारे देश में, जो है हमारे पुराने ग्रंथों में बॉडी के अंदर की पूरी फिजियोलॉजी कि मसल्स कौन सा कहाँ पर है, कैसे फंक्शन करता है, सब कुछ लिखा हुआ है। कैसे लिखा हुआ है, जबकि हमारे यहाँ तो मुर्दों को जला दिया जाता था। तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन था अंग्रेज़ों के सामने कि इन्होंने कैसे इतना डिटेल में ये स्टडी करा है, जबकि इनके अंदर कहाँ कोई डाइसेक्शन के इतने अच्छे टूल्स नहीं अवेलेबल हैं। जब आप एक चेतना बन जाते हैं तो आप सारी लिमिट से दूर हैं। अभी आप यहाँ बैठे हैं, आपका परिवार कहीं होगा, अगर मैं आपको बोलूँ कि आप अपनी चेतना को वहाँ लेकर के जाइए तो आप ले जा सकते हैं ना, आपको फिजिकली वहाँ जाने की ज़रूरत है ही नहीं।
हम्म।
मतलब कि ध्यान और spirituality ना शरीर से बंधा है, ना दिमाग से बंधा है, ना डिस्टेंस, ना स्पेस और ना काल, वो इन बंधनों से मुक्त है। जो आत्मा रूप आप हैं उसको ना हवा सुखा सकती है, ना आग जला सकती है, वो ख़त्म नहीं हो सकती।
हम्म।
तो अगर आपके अंदर एक टिंच ऑफ spirituality, आप हमेशा उसका दीपक जला करके रखते हैं ना, तो आपको जन्म और मृत्यु का डर तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है।
हेलो, Life Ho Toh Aisi के इस एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह एपिसोड हमारी बातचीत का भाग दो है Sonali Mishra जी के साथ। Sonali Mishra जी ने Part 1 में हमें बताया था कि चक्रास का क्या इंपॉर्टेंस है। साथ ही साथ उन्होंने यह भी बताया था कि एक साइंटिस्ट से कैसे वो spirituality में आई हैं। अगर आपने Part 1 नहीं देखा है तो आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि सोनाली जी एक साइकोथेरेपिस्ट हैं और साथ ही साथ meditation टीचर भी हैं। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं हमारी बातचीत सोनाली जी के साथ। मैम, अ, मैंने सोचा था कि, अ, मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा कि, अ, ड्रग डिज़ाइन बहुत साइंटिफिक चीज़ है, तो क्या meditation, spirituality ये सारी चीज़ें भी उतनी ही साइंटिफिक है?
हम्म, हम्म, हम्म,
पर अब मैं ये सवाल नहीं पूछूँगा क्यों? <laughs> क्योंकि अब मुझे नहीं लगता कि इस सवाल की रिक्वायरमेंट है। जैसा कि आपने बताया कि काफ़ी चीज़ें काफ़ी हद तक साइंटिफिक थी चक्रास के बारे में।
हम्म, हम्म। सब कुछ ही साइंटिफिक है। देखिए, साइंस सिर्फ लैब में नहीं हो रही है, साइंस हो रही है, उसका एक सेक्शन आप लैब में भी कर लेते हैं।
हम्म।
हर चीज़ साइंस के माध्यम से हो रही है। spirituality, अ, क्या है कि it's one perspective of understanding life. Spirituality stands alone. You may not know but body science will still function.
But spirituality is something that you know from the childhood, you know it's a part of you and that knowledge can bring everything. हमारे जो vedas और सब कुछ निकले हैं वो सब meditation में। अब कौन, कहाँ से वो पहला कौन था जिसने ये वेद धर्म सारे नॉलेज निकाले जो अभी तक हम स्टडी कर रहे हैं? एक व्यक्ति जो कि खाली बैठ गए ध्यान में और ध्यान के भीतर से उनको ये सारा डेटा मिला। और ये आपके साथ भी होगा, आप सिर्फ अपने पूर्व जन्म नहीं, ये सब कुछ देख सकते हो। जब ये साइंस इतनी डेवलप नहीं हुई थी हमारे देश में, जो है हमारे पुराने ग्रंथों में बॉडी के अंदर की पूरी फिजियोलॉजी कि मसल्स कौन सा कहाँ पर है, कैसे फंक्शन करता है, सब कुछ डिफाइंड लिखा हुआ है। कैसे लिखा हुआ है, जबकि हमारे यहाँ तो मुर्दों को जला दिया जाता था। तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन था अंग्रेज़ों के सामने कि इन्होंने कैसे इतना डिटेल में ये स्टडी करा है, जबकि इनके अंदर कहाँ कोई डाइसेक्शन के इतने अच्छे टूल्स नहीं अवेलेबल हैं, ये डेड बॉडी को भी प्रिजर्व नहीं करते, इसको जला देते हैं, तो कैसे इन्होंने ये सब पता किया।
हम्म।
ध्यान में जब आप गहराई में जाएं, आप महसूस कर सकते हैं अपनी एक एक मसल का मूवमेंट कैसे होती है। You can actually see the blood, you can actually see everything. So you as a consciousness, जब आप एक चेतना बन जाते हैं तो आप सारी लिमिट से दूर हैं।
hmm.
अभी आप यहाँ बैठे हैं, आपका परिवार कहीं होगा। अगर मैं आपको बोलूँ कि आप अपनी चेतना को वहाँ लेकर के जाइए, तो आप ले जा सकते हैं ना।
हम्म। हम्म।
आपको फिजिकली वहाँ जाने की ज़रूरत है ही नहीं।
नहीं।
अगर मैं आपको बोलूँ कि आप अपना, जब आप दस बारह साल के रहे होंगे, अपनी गर्मी की छुट्टियाँ ध्यान करिए, वहाँ अपना ध्यान लेके जाइए, तो आप ले जा सकते हैं ना।
हम्म। हम्म।
मतलब कि ध्यान और spirituality ना शरीर से बंधा है, ना दिमाग से बंधा है, ना डिस्टेंस, ना स्पेस और ना काल की पूर्व काल, वर्तमान काल या भविष्य काल, वो इन बंधनों से मुक्त है।
अभी अ, आपने Stress के बारे में बताया, तो इन जनरल हम लोग पूछते हैं कि Stress में हो क्या, तो बोलता हाँ। फिर एंजाइटी हो रही है क्या, बोलते हैं हाँ। बट अभी आपने बोला Stress थोड़ा बहुत होना भी चाहिए लाइफ में। Stress ही एंजाइटी बन जाती है आगे चलकर, अगर बहुत ज़्यादा Stress हो गया तो, या फिर एंजाइटी एकदम अलग है?
सी, सी Stress, इसको एकदम साइंटिफिक मैनर में बताती हूँ। Stress तीन स्टेजेस में किया जा सकता है categorize: acute stress, episodic stress, chronic stress.
chronic.
Acute stress is productive. एक रात पहले ना हो तो बच्चे आधे पास नहीं हो पाएंगे।
हम्म।
आधे से ज़्यादा लोग जो कम समय में ज़्यादा फंक्शन करके दिखा देते हैं, नहीं कर पाएंगे। तो acute stress is that sensation जो आपकी बॉडी को मिलता है ताकि आप फास्ट एक्शन कर सकें। उसमें हमारा सारा बॉडी फास्ट काम करता है।
अब दूसरा आता है episodic stress. Episodic stress is what, जब आपके जो एक्यूट स्ट्रेस है वो बार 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 रिपीट हो रहे हैं एक अंतराल के भीतर। ऐसा कुछ प्रोफेशंस में भी होता है, जैसे डॉक्टर्स के पेशे में, मिलिट्री के पेशे में, उनका जॉब ही ऐसा है कि उनको रोज़ एक स्ट्रेस साइकिल से गुजरना ही है। रोज़ दो लोगों के जीवन जाते हुए देखने हैं, कभी खुशी कभी गम वाला चैप्टर उनकी लाइफ में कॉन्स्टेंटली ही चल रहा है। तो कुछ तो प्रोफेशंस ऐसे होते हैं। आज की डेट में जनरली चाहे वो IT sector हो चाहे जो हो, वर्क लाइफ सबकी ही लगभग वैसी हो गई है कि सभी एक एपिसोडिक स्ट्रेस के घेरे में हैं। एपिसोडिक स्ट्रेस जिन पेशों में होता था उसमें लोगों ने लाइफस्टाइल ऐसा बना रखा होता था ताकि वो इससे डील कर सकें। जैसे मिलिट्री में देखिए आप कितना उनका लाइफस्टाइल रेगुलेटेड होता है कि उनको रेगुलर वर्कआउट करना है, हेल्दी ईटिंग करनी है, ये सारी चीज़ें उनकी रेगुलेटेड होती थी ताकि वो इस एपिसोडिक स्ट्रेस से डील कर सकें।
हम्म।
स्ट्रेस जब लगातार बार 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 आपके दिमाग के अंदर आता है, कोई भी चीज़ जो आप रेगुलर करते रहते हैं, तो आपका जो कॉन्शियस माइंड है वो उसको सबकॉन्शियस में डाल देता है कि ये पैटर्न है, तुम पकड़ लो, मैं इस पे ध्यान नहीं दूंगा रोज।
हम्म। हम्म।
सबकॉन्शियस ने उसे पकड़ लिया। अब एक दिन आपके घर के बाहर भालू आया था, आपको डर लगा, आपने सबको बोला कोई बाहर नहीं निकलेगा, भालू घर के बाहर खड़ा है। दो रात तक आया, आपने रोका, एक महीने तक आपने रोका, फिर भालू चला गया, पर अब दिमाग के अंदर भालू है। अभी भी दरवाज़ा खोलते हैं आपको लग, डर लगता है।
हम्म। हम्म।
अब कोई भालू नहीं है, आपको पता है, कॉन्शियस माइंड को पता है, पर सबकॉन्शियस को नहीं पता। सबकॉन्शियस कह रहे हैं मुझे कब पता चला, मेरे पास तो सेव्ड है, शाम को बाहर नहीं निकलना, बाहर भालू खड़ा है।
तो कैसे फिर उनको सबकॉन्शियस माइंड को कैसे पता चलवाएंगे कि अब भालू चला गया?
सबकॉन्शियस में आप कॉन्शियसली तो नहीं जा सकते, दूसरे मेथड है उसके।
हम्म।
क्रॉनिक स्ट्रेस की कंडीशन में क्या होता है कि आप का जो रीज़न है, जो जिसकी वजह से आपको स्ट्रेस होता है, वो आपके एकदम सामने ही बैठा रहता है हर समय। जैसे कि आपका पार्टनर आपको मिल गया शादी में गड़बड़, अब आपका ये क्रॉनिक स्टेज कौन ही हटा सकता है ना, मतलब हाँ, तो आप सदा सदा के लिए <laughs> एक स्टेट ऑफ स्ट्रेस में बंद गए।
हम्म। भाग नहीं सकते।
ये दोनों ही स्टेजेस में, चाहे आप एपिसोडिक स्ट्रेस जहाँ रोज़ शाम को भालू आ रहा है, सबकॉन्शियस ने बैठा लिया है, या फिर स्ट्रेस देने वाला आपके सामने बैठा हुआ है, आपका बॉस ऐसा निकल गया, आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड ऐसे निकल गए, या आपके बच्चे ही हाथ से निकल चुके हैं, whatever the reason is.
हम्म।
इन दोनों स्टेट में अगर आप कॉन्शियस लेवल पर हैंडल करना चाहते हैं, meditation is the best technique, वो आपको इसमें से बाहर निकाल देगी।
आपके माइंड में स्ट्रेस में जिस तरह के वेव्स चलते हैं, तो हमारे ब्रेन में अलग अलग तरह के वेव्स चलते हैं, ठीक है, अल्फ़ा, बीटा, गामा, डेल्टा, ठीक है। तो अल्फ़ा और बीटा जो है वो रेगुलर चलते हैं और बीटा ज़्यादा चलने लगता है जब आप रेगुलर स्ट्रेस के एक्सपोजर में आते हैं। अब उसको रिलैक्स करने के लिए आपको गामा और डेल्टा में अपने आप को ले जाना होता है। अगर आप कुछ समय के लिए अपने आप को गामा और डेल्टा स्टेट में ले जा पाए तो आपका माइंड इतना रिलैक्स कर जाएगा कि वो वापस से नॉर्मल फंक्शन करेगा।
Delta is the deep sleep state.
Yes, Deep sleep और समाधि।
Okay. Okay, okay.
हम्म। और उसके सिवा में अगर आप जो है देख रहे हैं कि आपका जो स्ट्रेस का कॉज है वो सबकॉन्शियस लेवल पर बैठ चुका है, मतलब आपके अंदर बैठ गई है वो बात। जैसे किसी को बचपन में किसी ने बोला भिंडी में कीड़े होते हैं, वो आज तक वो देख सकते हैं, अब भिंडी देख के खा सकते हैं, पर वो अभी भी कीड़ा समझ के नहीं खा रहे हैं।
हम्म।
तो ये उनके सबकॉन्शियस में बैठी हुई है बात। किसी को लगता है कि I am not a good singer, क्योंकि दस बार बचपन में बोला, उनने मान लिया, पर्सनैलिटी बन गई।
हम्म।
तो सबकॉन्शियस जो है आपका परसेप्शन बना देता है। उसको करेक्ट करने का मेथड होता है Hypnotherapy.
हम्म।
Hypnotherapy मतलब आपको हिप्नोटाइज करे कोई और आपके सबकॉन्शियस को एक्सपोज करे। हिप्नोटाइज स्टेट कब आती है? जब आप नींद में जा रहे हैं और वो स्थिति होती है ना जब आपके सपने आने शुरू हो रहे होते हैं, जब आपको ये चेतना होती है कि हाँ नींद में जा रहे हैं, जा रहे हैं और सपने आ रहे हैं, that is when your subconscious mind is active. उस स्टेट में आपको लाए कोई और वहाँ पर आपके अंदर एक नया मैसेज डाल दे कि भालू जा चुका है, सबकॉन्शियस में से जा कर के भालू को बाहर निकाले, तब जा कर के आपकी ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी।
ये तो अ, किसी के थ्रू हुआ, किसी के हेल्प के थ्रू हुआ, खुद से ये चीज़।
हाँ हाँ, खुद से meditation के माध्यम से हो सकता है, पर बहुत समय लगेगा।
हम्म।
अगर आपको फास्ट जैसे चाहिए इसका रिजल्ट तो hypnotherapy can help you, breath work can help you.
hmm. Hmm.
And इसके सिवा एक और तरीका होता है, वो भी आप उसमें एक्सटर्नल एड ले सकते हैं, जैसे कि जो रेकी हीलिंग लोग करते हैं, उसमें भी वो आपकी एनर्जी लेवल पर जाकर के जो भी प्रॉब्लम है उसको करेक्ट कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
अब meditation के ही माध्यम से अगर आप चाहते हैं कि मेरा ये सारा जो मेंटल डिसऑर्डर है वो meditation के माध्यम से ही सही हो, तो उसमें आपको meditation में अपनी स्क्रिप्ट्स बनानी पड़ेंगी, ठीक है।
हम्म।
वो स्क्रिप्ट्स ऐसी स्पेसिफिक होनी चाहिए जहाँ पर उन बातों का उल्लेख हो जो कि आपके सबकॉन्शियस में बैठी हुई हैं और उसका जस्ट ऑपोजिट आप करें। तो which can be made in the form of affirmations, कि आप ऐसे एफर्मेशंस बनाएं, मतलब आप कह, मैं सोच रहे हैं कि मैं बहुत नेगेटिव थिंकर हो गया हूँ, मुझे थोड़ा सा पॉजिटिव थिंकर बनना है, तो आप विजुअलाइज कर रहे हैं कि आप बहुत पॉजिटिव थिंकिंग हो चुके हैं, तो आपकी लाइफ में क्या क्या बदल गया है ना, और वो सारी चीज़ें विजुअलाइज कर रहे हैं जो कि आप जनरली नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप अपने meditation के माध्यम से भी इसको रिवर्स कर सकते हैं, पर आपको उसमें स्क्रिप्ट मॉड्यूलेट करनी पड़ेगी ताकि आपकी कहानी मतलब बेसिकली चाहिए आपके दिमाग को एज अ फीड।
हम्म।
और एंजाइटी?
हाँ, एंग्जाइटी जो है ना, ये किसी एक पर्टिकुलर ट्रिगर से होती है।
हम्म।
तो लेट से आप किसी चीज़ से बार बार आपको स्ट्रेस आ रहा था, तो दिमाग को समझ में आया कि ये वाली चीज़ जो है ना ये बार बार स्ट्रेस दे रही है, तो ये होनी नहीं चाहिए लाइफ में।
हम्म।
तो उसके प्रति आपके अंदर एक रिजेक्शन पैदा कर देगा।
हम्म।
जैसे कि हेल्थ एंग्जाइटी हो गई, अगर कई बार बीमार हुए तो अब आपके दिमाग ने एक ये फियर, एक रिजेक्शन पैदा कर दिया कि हेल्थ एंग्जाइटी से हमें दूर रहना है, हेल्थ के प्रॉब्लम से हमें दूर रहना है, चाहे वो किसी और को चाहे वो हमें हो।
हम्म।
तो जैसे ही अगर आपको अंदर से दिमाग को ये सिग्नल भी लग रहा होगा कि ये काम करने से आपकी हेल्थ ख़राब हो सकती है, तो आपको वो पहले से ही फील कराने लगेगा कि आपकी हेल्थ ख़राब हो गई है, ताकि आप डर के मारे वहाँ से हट जाओ, आप डर के मारे अपना इलाज करवा लो, आप जल्दी से डॉक्टर के पास चले जाओ, आप तुरंत हॉस्पिटलाइज हो जाओ, बचा लो अपने आप को।
हम्म। हम्म। बट uh, जिसको हेल्थ एंजाइटी होती है, आई गेस अननेसेसरी टेस्ट भी कराते हैं डर के कारण सिर्फ।
हम्म। डर के कारण कराते हैं, क्योंकि उनका दिमाग उनको बोल रहा है कि तुम्हें बीमार नहीं होना है, वो बहुत ख़राब चीज़ है, उससे डरो और पहले ही जा कर के अपने सारे टेस्ट करवा लो, पहले जा कर के एडमिट हो जाओ।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे लोग होते हैं, वो उनको सिम्टम्स में एक्चुअली में फील हो रहे होते हैं। बाकी लोग कहेंगे कि अरे तुम्हारे दिमाग में है सब कुछ, पर ऐसा नहीं है, ये साइकोसोमेटिक लेवल तक पहुंचा देता है।
हम्म।
आपको एक्चुअली में फील होगा कि आपको ब्रेथलेसनेस हो रही है, आपको एक्चुअली में लगेगा कि आपको माइल्ड सा हार्ट अटैक हो रहा है।
हम्म। हम्म।
और जब आपका इवैल्यूएशन होगा तो सिम्टोमेटिक लेवल पर कुछ नहीं मिलेगा, फिजिकल लेवल पर आप डायग्नोस नहीं कर पाएगा कोई कुछ भी डॉक्टर, पर वो साइकोलॉजिकल था जो कि अब आपको सोमैटिक लेवल पर एक्सप्रेस हो गया, इसी को साइकोसोमैटिक बोलते हैं। तो एंग्जाइटी is that. तो इसमें पर्टिकुलर ट्रिगर होगा, एक पैटर्न होता है, यही चीज़ आपको एंग्जाइटी देगी, चाहे वो हेल्थ हो। कुछ लोगों को रिलेशनशिप एंग्जाइटी होती है, एकदम दोस्तों के साथ सब लोगों के साथ बहुत बढ़िया रहेंगे, लेकिन जो उनके रोमांटिक रिलेशनशिप है उसमें उनके अंदर चाहे पार्टनर सामने कोई भी हो, कितना भी अच्छा हो, वो हर वक्त इनसिक्योर रहेंगे, सिर्फ सोचते रहेंगे कि कैसे हम इसमें कंपैटिबिलिटी बना के रखें, कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए, एक जेलेसी बनी रहेगी।
हम्म। हम्म।
वो this is not your partner, this is neither you, ये आपकी एंग्जाइटी है जो कि इस रोमांटिक रिलेशनशिप में आप किसी के साथ जाओगे होगी, उसको आपको करेक्ट करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। meditation इसमें भी हेल्प करता है, धीरे धीरे करके आपको जो है वो मेलो डाउन करके ले आता है। दूसरा एक चीज़ इसमें एंग्जाइटी में हेल्प करता है इज़ सेल्फ अवेयरनेस प्रैक्टिस.
हम्म।
अब सेल्फ अवेयरनेस के लिए जो है बहुत सारे प्रैक्टिसेस हो सकते हैं। आप दिन में जो है सी बी टी कर सकते हैं आप, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, जिसमें कि आप अपना सवेरे उठने के बाद में अवेयरनेस के साथ लिखें आज मैं कैसा महसूस कर रहा हूँ, जस्ट उठते ही।
हम्म।
और फिर रात को सोने से पहले आप लिखें कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म।
अपने दिन के बारे में लिखना इज़ द बेस्ट थिंग.
हम्म।
आपको कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी नहीं करनी, आप लिखना शुरू करिए। तो जब आप लिखते हैं तो आप रिकॉल करने की कोशिश करते हैं, तो आपके दिमाग को दस दिन के अंदर अंदर आदत हो जाएगी कि जो मेरे को करना होता है वो मुझे याद रखना होता है, मुझे अवेयर रहना होता है। तो आप जैसे सही सवाल पूछे जाते हैं तो सही जवाब मिलते हैं। तो हमें अपने आप से सवाल पूछने शुरू करें ताकि हम अवेयरनेस के साथ काम करें। पहले दिन मान लो आप कुछ भूल गए, अरे आज मुझे याद ही नहीं मैं दस से बारह के बीच में क्या किया था। अगले दिन आपका दिमाग नोट करके रखेगा, अरे मुझसे शाम को सवाल पूछे जाने हैं, तो आई हैव टू रिकॉल कि what I am doing, I have to be aware here.
hmm hmm.
Self awareness धीरे धीरे करके आपको एंग्जाइटी से दूर कर देती है, क्योंकि आपको जो है प्रैक्टिस कर लेता है दिमाग कि अच्छा, वो एक्सेप्ट कर लेगा कि अच्छा सच में एंग्जाइटी हो रही थी क्या मुझे, है नहीं क्या ऐसा कुछ, तो फियर से निकल जाओ, तो लाइक that.
हम्म। अभी हेल्थ एनजाइटी की बात कर रहे थे तो कहीं ना कहीं अ, मैंने पर्सनली भी फील किया है at the time of Covid Covid nineteen जब आया था सो मैं कोविड पॉजिटिव था बट उसके बाद ठीक हो गया। ठीक होने के बाद अ, मैं आइसोलेट होकर एक रूम में रहता था। न्यूज़ वगैरह बहुत चल रही थी उस टाइम पे नेगेटिव न्यूज़ कोविड को लेकर के। नेगेटिव न्यूज़ क्या ही बट नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट करने वाले न्यूज़ न्यूज़ तो सही ही थी शायद। बट हुआ क्या कि अ, मुझे अचानक से सांस नहीं आने लगी कि सांस नहीं आ रही है मतलब कोविड इम्पैक्ट कर रहा है क्या मेरे पे? उस टाइम पे कोविड था नहीं मुझे तो उस टाइम पे ऑक्सीमीटर नहीं था मेरे पास। तो ऑक्सीमीटर नहीं था अगर मेरे पास तो मुझे लगा कि नहीं ये बहुत प्रॉब्लम है ऑक्सीमीटर नहीं है मेरी सांस अभी जा रही है ऑक्सीजन लेवल बहुत डाउन हो गया है ऐसा लगने लगा मुझे। ऑक्सीमीटर जब आया देखा कि बहुत नॉर्म 99 परफेक्ट 98 99 तो फिर उसके बाद से वो प्रॉब्लम नहीं हुई। फिर एक दिन प्रॉब्लम हुई अचानक से कि सांस नहीं आ रही मुझे शायद हॉस्पिटल जाना पड़ेगा उस टाइम पे क्योंकि बहुत लोग हॉस्पिटल जा रहे थे। तो कहीं ना कहीं मुझे लगा कि वो कोविड के कारण वो जो ब्रीद में ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आ रही थी वो कोविड के कारण नहीं था वो एनजाइटी के कारण ये सारी चीज़ें हो रही थी। मैंने टेस्ट करा लिए बहुत सारे कि कहीं प्रॉब्लम तो नहीं है ये कुछ कोविड हुआ था शायद उसके कारण हो बट प्रॉब्लम शायद साइकोसोमैटिक था अब ऐसा लगता है।
हम्म हम्म ये वाली बहुत पर्टिकुलरली जो एग्जांपल आपने दिया, कोविड, पोस्ट कोविड, मतलब hundreds of people have come to me for healing और थेरेपी, जिनको यही प्रॉब्लम है, हेल्थ एंग्जाइटी।
सो दैट वाज my hmm hmm
और क्योंकि एक लम, एक एकदम से एक लूप आया जिसमें अचानक से सबको कॉन्शियसली ये डर बिठाना था कि हाँ भाई ऐसा नहीं करोगे तो ज़िंदा नहीं रहोगे, और लिटरली हमने देखे हैं लोगों को जाते हुए, तो वो एक डर उसने बिठा दिया हमारे भीतर।
ये भी spirituality इसमें भी बचा लेती है, क्योंकि spirituality के हिसाब से आपकी मृत्यु तो कभी होती ही नहीं है,
हम्म।
है ना। जो आत्मा आप हैं, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। तो मतलब जो आत्मा रूप आप हैं उसको ना हवा सुखा सकती है, ना आग जला सकती है, वो ख़त्म नहीं हो सकती। वो जैसे एक शरीर छोड़ करके दूसरा शरीर ग्रहण करती है, जैसे आप एक कपड़ा छोड़ के दूसरा कपड़ा ग्रहण करते हैं।
हम्म।
तो अगर आपके अंदर एक टिंच ऑफ spirituality, आप हमेशा उसका दीपक जला करके रखते हैं ना, तो आपको जन्म और मृत्यु का डर तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है
हम्म।
कि ठीक है, जब उस चीज़ को आना है, ये क्षण जीवन का है। और हमारे यहाँ तो ये चीज़ सिखाई जाती है कि जब आप रात को सोने जा रहे हो ना, तो ऐसे सोने जाओ कि ये मृत्यु है।
हम्म।
मन से मान लो कि अभी तक अगर किसी के लिए बुरा किया तो हमें क्षमा करें, मन से क्षमा मांग रहे हैं। अगर किसी ने हमारे साथ गलत किया तो हम आपको माफ़ करते हैं। हमने आज दिन भर जितना जीवन जीना था जी लिया, यदि कल फिर जीवन हुआ तो फिर उठेंगे, फिर इस शरीर को उठाएंगे और ये सारे धर्म कर्म करेंगे। अगर ख़त्म है तो टाटा बाय बाय। तो every day when you spend like this, like the morning is the new beginning, life, and the night is the death.
हम्म। hmm.
तो आपकी कभी डेथ नहीं है ना, क्योंकि आप तो जीवन ही ऐसे जी रहे हो। तो spirituality ये सेंस भी आपके अंदर और इन डेप्थ लेकर के आती है। पर spirituality is like science, theoretical and practical, then only you will understand, वरना आप समझ नहीं पाएंगे इसे। आपको पढ़ना है, अनुभव करना है। कई लोगों की यात्रा अलग होती है, जैसे मेरी यात्रा में वेदों के बारे में, गीता के बारे में, ये सारे नॉलेजेस मुझे पहले ध्यान में आते थे, फिर मैं इनको सर्च करके पढ़ती थी। कई लोग पहले सर्च करके पढ़ते हैं, फिर अनुभव करते हैं।
हम्म।
तो किसी भी ऑर्डर में आए, पर ये दोनों कॉम्बिनेशन में आपके जीवन में आने चाहिए। So psychosomatic disorder and psychosomatic symptoms दो अलग चीज़ें हो सकती हैं। साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर नहीं बनता है वो इमीडिएटली, सिम्टम्स आ सकते हैं। कई लोगों को साइकोलॉजिकल लेवल पर कुछ प्रॉब्लम थी, वो फिजिकल लेवल पर भी दिखाई दे रही है। एक एग्जाम्पल बताती हूँ, जैसे कि कोई स्कूल का बच्चा, उसका ब्रेकअप हो गया है, तो उसको आ, कोई डायग्नोसिस लेवल पर, फिजिकल लेवल पर प्रॉब्लम नहीं हुई है, पर उसको कुछ खाने का मन नहीं करेगा, वो बिस्तर में बैठा रहेगा कि मुझे उठने का मन नहीं है, मेरे को नींद नहीं आ रही, और ये सब एक्चुअली में उसके साथ होगा। और वो आपको <laughs> प्रॉमिस करेगा कि अब मैं ज़िंदगी में कभी खुश नहीं हो पाऊँगा, भले ही दो महीने में उसकी दूसरी गर्लफ्रेंड बन जाए, बट उस समय पर उसकी मेंटल स्टेट वैसी होगी।
तो ये साइकोसोमैटिक सिम्टम्स हैं जो कि आपको एकदम से सडन ट्रिगर आया तो आपको कुछ समय तक आपकी बॉडी में उसके सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं क्योंकि वो एक स्ट्रॉन्ग इमोशन था।
हम्म।
Disorder is something else. Disorder मतलब कि वो अंदर एक बीमारी जैसा क्रिएट हो गया है कि अब जब जब ये ट्रिगर मिलेगा तो आपके शरीर पे ऐसे ऐसे सिम्टम्स अपने आप क्रिएट हो जाएंगे, आपको उसके लिए कुछ कॉन्शियसली करने की ज़रूरत भी नहीं है, वो अचेतन्य रूप से आपके अंदर ये सिम्टम्स भर चुके हैं।
हम्म।
तो ये जिनको एंग्जाइटी डिसऑर्डर हो जाता है उनके लिए फिर प्रॉपर या तो वो ट्रीटमेंट करवाएं अपना मेडिसिन्स वगैरह खाने से, ऑल्दो इसकी कोई एग्जैक्ट मेडिसिन है नहीं एंग्जाइटी की, अगर आ गई होती तो फिर ये एक मल्टी मिलियन इंडस्ट्री होती, बट सिम्टम्स को वो काफ़ी रिड्यूस कर देते हैं। इसका एक बेस्ट इलाज ये होता है, अगर आपकी एक अच्छी गहरी नींद पूरी हो पाए तो भी वो आपको पैनिक अटैक से हुई हुई जितनी भी प्रॉब्लम बॉडी के अंदर स्ट्रेन क्रिएट हुआ है उससे रिकवर कर देता है।
हम्म।
जैसे आप सोचो कि आपका कोई एक दिन बहुत ही स्ट्रेसफुल बीता हो तो by the end of the day आप बहुत थकान महसूस करते हैं, चाहे आपने ज़्यादा फिजिकल वर्क नहीं भी किया हो, क्योंकि आपकी स्ट्रेंथ बहुत लग जाती है।
हम्म।
वैसे ही एंग्जाइटी अटैक और पैनिक अटैक्स जब आते हैं फ्रीक्वेंटली, अगर आपको हफ्ते में तीन बार आ रहा है तो बस it's cyclo it's proven medically कि आपको Psychosomatic Disorders हो चुका है।
ओके।
अगर इसकी फ्रीक्वेंसी इतनी ज़्यादा है, साल में एक बारी आ गया, छः महीने में एक बारी आ गया, तो it can be a symptom.
Hmm.
Now the part of your question जहाँ आप पूछ रहे थे कि क्या हम ये खुद पैदा करते हैं, हमारा दिमाग पैदा करता है। दिमाग सिर्फ हमें बचाने के लिए ही सब कुछ करता है। वो ये सारे डर इसलिए पैदा करता है अगर उसको लगता है कि इसके माध्यम से हमारी जान पे बन सकती है। क्यों? क्योंकि दिमाग को बनाया गया है दो रिस्पॉन्सेस देने के लिए, हमें बचाना है और दो रिस्पॉन्सेस के थ्रू फाइट और फ्लाइट। फाइट और फ्लाइट मैकेनिज्म को जैसे ही उसने एक्टिवेट करा तो आपके बहुत सारे सेंसेस बंद हो जाएंगे। आप सोचिए, अगर मान लीजिए आपके सामने शेर आके खड़ा है तो उस समय आप इंडिया का प्रधानमंत्री कौन है, आपको कोई फ़र्क पड़ता है?
नहीं।
नहीं। तो ऑफ कोर्स मेमोरी उस समय कोई रोल प्ले नहीं करती है।
हम्म।
जब आप स्ट्रेस में हैं, आप एंग्जाइटी में हैं, तो मेमोरी आपकी अब कम होने लग जाएगी। बार बार हो रहा हो रहा है अगर, तो आपकी मेमोरी पे एक्चुअली में फ़र्क पड़ने लगेगा फिजिकल लेवल पर। सेकेंड चीज़, अगर आपके सामने शेर खड़ा है तो आपका डाइजेशन कैसा चल रहा है, कोई फ़र्क पड़ता है क्या आपको? तो आपके मेटाबॉलिज्म पे फ़र्क पड़ता है। अगर एंग्जाइटी बार बार आ रही है तो एक्चुअली में आपका बोवल डिसऑर्डर हो जाता है। कई लोग जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं उनका पेट ख़राब रहने लगता है, या तो उनका कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा या आईबीएस जैसी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी।
इसके सिवा अगर आपके सामने बिल्कुल शेर खड़ा हुआ है आप इस कंडीशन में, तो आपकी उस समय वैल्यूज़ हैं, जो आपके प्रिंसिपल्स हैं, उन सब के ऊपर आप ध्यान नहीं देंगे, ठीक है।
नहीं देंगे।
तो आपका जो एक सेंस होता है to keep yourself healthy, cleanse, वो सारे सेंसेस से भी आप ख़त्म हो जाएंगे। तो आप लोगों को दिखने में अजीब लगेंगे कि अरे भाई तुम कैसे उठ के चले आते हो, पहले तो तुम तैयार होके आते थे।
हम्म।
नहीं चिंता चल रही है बहुत लाइफ में, एंग्जाइटी हो रहा है मुझे, ठीक है। अगर आपको पता है, नहीं पता है तो कहेंगे पता नहीं क्या हो गया है, भाग्य ही रूठ गया है, व्हाटएवर।
हम्म।
सो ये सारे आपका अगर डिसऑर्डर है तो ये सारे सिम्टम्स आपका माइंड क्रिएट करेगा, क्योंकि वो क्रिएट कर नहीं रहा है, ये उससे हो रहा है, क्योंकि माइंड फंक्शन ही नहीं कर पा रहा है ना, वो तो स्ट्रेस में है पूरे टाइम, तो उसको क्या फ़र्क पड़ता है आपकी मेमोरी अच्छी है कि नहीं, उसको क्या फ़र्क पड़ता है आपका मेटाबॉलिज्म, खाना ठीक से पच रहा है कि नहीं, उसे सिर्फ आपको बचाना है और ज़िंदा रखना है।
हम्म।
लेकिन spirituality आपको बताती है कि मैं कॉन्शियसनेस हूँ, शरीर के ख़त्म होने पे भी मैं ख़त्म नहीं होता हूँ, तो मैं इस डर से नहीं बंध सकता, और वो आपको हमेशा फ्रीडम की तरफ लेके जाती है।
मैम, अ, हमने देखा कि, अ, meditation जो है, इतने देर के कन्वर्सेशन में meditation वर्ड कितना इम्पोर्टेंट है हमने बार बार डिस्कस किया, बट फिर भी जनरेशन को रिजल्ट्स बहुत जल्दी चाहिए होती है और उसमें मज़ा आना चाहिए। हालांकि बोलते हैं कि meditation, dhyan जो है आनंद है, बोला जाता है, बट इंस्टेंट मज़ा आना चाहिए, इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए, वरना जनरेशन जो है अभी वो अट्रैक्ट नहीं हो पाती उस चीज़ को। तो आप इस चीज़ से एग्री करते हैं?
एग्री करती हूँ, पर सोल्यूशन भी है इसका कि, और आपको लग रहा है आपकी जनरेशन को ऐसा लग रहा है, ऐसा नहीं है।
हम्म, हम्म।
अ, जो बिजी जनरेशन है आज की, मान लो आप कंसिडर करें हम 35-40 साल से लेकर के 50 साल के लोग, अगर हम मेट्रो सिटीज़ में देखें तो वो भी बहुत बिजी हैं और उनको भी इंस्टेंट चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो एक्चुअली में आपको मोटिवेशन तो इंस्टेंट उसी से मिलेगा अनटिल अनलेस आप योगी हैं पूरी तरीके से, और वो आजकल बहुत कम ही होते हैं, क्योंकि वो तब आता था लोगों में वो धैर्य जब वो स्कूलों में नहीं गुरुकुलों में पढ़ा करते थे, जहाँ उनको धैर्य सिखा दिया गया होता था, जहाँ पर उनको प्रोटोकॉल्स को फॉलो करने का महत्व सिखा दिया गया होता था।
हम्म, हम्म। हम्म।
अभी क्या होता है, स्कूलों में जो है वो बिल्डिंग ऐसी बनी होती हैं जैसे कि होटल है मल्टीनेशनल टाइप का, और स्कूल जैसा वहाँ पर नहीं है। They are even convincing children कि वो बच्चों को बुरा ना लग जाए, ऐसे डर डर के तो टीचर्स पढ़ाते हैं।
उसके बाद में आप जब कॉलेज में जाते हो तो बंक करने की प्रथा में शामिल हो जाते हो।
प्रथा।
हाँ, एक आज़ादी आपको चाहिए कि मतलब हम कॉलेज में आए हैं तो अब हमें एक अल्टीमेट फ्रीडम मिल चुकी है, अब हम जीवन को अब खुल के जिएंगे, हमें अब पॉकेट मनी मिलती है, हम साइड बिजनेस करके पैसे बना सकते हैं, तो हम एंजॉय करेंगे लाइफ को।
<laughs>
बुरा नहीं है ये, पर ये वाली परवरिश का व्यक्ति इसको नहीं चलेगा कि आप उसको बोले कि तुम धैर्य से बैठो।
हम्म।
तो पहले की परवरिश अलग थी, अभी की परवरिश ही अलग हो गई है। अभी तो लोग लॉन्ग फॉर्म वीडियोस भी नहीं देखते, उनको रील्स चाहिए क्योंकि वो जल्दी बंद होकर के दूसरी आ जाएगी। पहले लोग दूरदर्शन देखते थे, सारे ऐड देखते थे बैठ करके जितने आते थे। अब कोई ऐड देखता है क्या? चैनल चेंज कर देते हैं, उतनी देर में कुछ और देख लेंगे।
हम्म।
फिर हुआ कि चैनल भी छोड़ो, अब तो ओटीटी प्लेटफॉर्म है, हमें टीवी में डिश टीवी वगैरह लगाने की ज़रूरत क्या है, एक टीवी लगाओ, स्मार्ट वाला रिमोट लो, इंटरनेट से जो देखना है देखेंगे।
हम्म। हम्म।
तो in this generation if you are thinking that those principle will work, they will not. But जो हमारा meditation का साइंस है वो इतना खूबसूरत है कि उसमें इतना इवॉल्व्ड है कि ऐसा नहीं है कि आप एक ही तरीके से ही उसको कर सकते हो और आपको इंस्टेंट फ़ायदा नहीं मिलेगा।
हम्म।
Meditation is like mathematics. If you add 2 plus 2, 4 is going to come every single time.
hmm.
If you do it with technique, आपको पहली बार से ही रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। और अगर आप एक लेवल तक चले गए तो आपके अंदर वो एक फ्लेवर छोड़ के चला जाएगा जो कि आपके अंदर भी अभी तक छोड़ दिया होगा spirituality ने में, कि अब आप उसको छोड़ तो नहीं सकते, समझ नहीं आया है, लेकिन उसने अपना एक बीज डाल के क्यूरियोसिटी डेवलप तो कर दी, अपना एक इम्पैक्ट क्रिएट तो कर दिया।
हम्म, हम्म। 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 इम्पैक्ट क्रिएट।
तो meditation ये कर देता है। आपको सही गुरु खोजना पड़ेगा, क्योंकि देखिए गुरु क्या होता है ना, they should be the combination of a kavi and a scholar.
हम्म।
अगर आप स्कॉलर से सीख रहे हैं तो एंटरटेनमेंट नहीं है उसमें, मज़ा नहीं आएगा।
हम्म।
कवि से सीख रहे हैं, कवि के अंदर कमी क्या है, कवि के अंदर ना इमेजिनेशन बहुत है, एक्सपीरियंस नहीं है।
हम्म।
स्कॉलर के पास एक्सपीरियंस बहुत है, इमेजिनेशन नहीं है।
हम्म।
तो गुरु वो होना चाहिए जो कि एक कवि और एक स्कॉलर का कॉम्बिनेशन हो, उसके पास क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन भी हो, सामने वाले को एकदम घुट्टी के जैसे बना के देने के लिए, और एक्सपीरियंस भी हो ताकि वो इन डेप्थ संभाल भी सके इस प्रोसेस को।
हम्म। हम्म।
तो अगर आप सही प्रोसेस फॉलो करेंगे तो आपको ज़रूर मिलेगा। और अगर गुरु के कंसेप्ट से भी ना जाएं, हमारे जो कंसेप्ट है वो चार भागों में डिवाइड किए गए थे। पहला हो गया भक्ति योगी। कुछ लोग ऐसी प्रवृत्ति के निकलेंगे जिनको कि थोड़ा सा डिवोशन से ज़्यादा बातें समझ में आएंगी, डिवोशनल प्रवृत्ति के होंगे, वो सारे भक्ति योग से सीख लो।
हम्म।
कुछ होंगे ज्ञान योगी, ये स्कॉलर माइंड वाले हैं, इन्हें जितना नॉलेज मिलेगा इनको वो चीज़ पसंद आएगी, ये उससे रेजोनेट करेंगे, तो आप वो meditation फॉर्म फॉलो कर लो।
हम्म। हम्म।
कुछ होंगे karmayogi, उन्हें कुछ कृत्य जब शरीर और दिमाग के द्वारा किया जाएगा तब जाके उनको आनंद मिलेगा, वो उससे रेजोनेट करेंगे, तो आप karmayogi बन लो। कुछ होंगे राजयोगी जो कि ध्यान में ही गहराई तक जा कर के अपना रास्ता निकाल सकते हैं, वो उसे फॉलो कर लो। तो इसके लिए एक स्टोरी भी है, एक बार चार अलग-अलग योगीज एंड वो हर अपने फील्ड का एकदम बेस्ट है, मतलब जो ज्ञान योगी है वो अपने फील्ड में इन डेप्थ है, उसको सारे वेदों का सब चीज़ का फुल नॉलेज है। उसके बाद हमारा भक्ति योगी, वो सारे टेम्पल्स के बारे में पता है, देवी देवताओं के बारे में पता है। ऐसे चारों योगी जंगल में एक साथ में वॉक कर रहे हैं and of course they are not talking to each other, क्योंकि कोई भी किसी दूसरे के उससे रेजोनेट नहीं करता है। तो जब दूसरे रेजोनेट नहीं करते तो कह रहे हैं कि अवॉइड करेंगे, हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि वो अपने को बेहतर मानते हैं और दूसरे को थोड़ा सा कम मानते हैं। फिर अचानक से बहुत तूफान आ गया उस जंगल में और उनको लगा कि हमें कहीं तो शेल्टर के लिए जाना पड़ेगा। तो जो भक्ति योगी है उसने बोला कि यहाँ पास में एक मंदिर है, वहाँ चलते हैं शेल्टर के लिए। सबने उसकी बात मान ली क्योंकि भाई ये भक्ति योगी, इसको सारे मंदिरों का पता है, जहाँ बोल रहा है चलते हैं। सारे वहाँ पहुँच गए, पूरा मंदिर गिर चुका था, बीच में जो मूर्ति होती है वो और उसके ऐसे साइड के दो पिलर्स और ऐसे ऊपर की छावनी, सिर्फ इतना बचा था। तो मूर्ति के बगल में दो इधर दो इधर ऐसे करके एक दूसरे पिलर को पकड़ के बेचारे किसी तरीके से शेल्टर लेके वहाँ खड़े थे और तभी अचानक से भगवान ने वहाँ पर दर्शन दे दिए। तो सब खुश हैं कि दर्शन दिए हैं, हमको अल्टीमेट दिखाई दे गया है, but they are confuse, they are asking कि वाई दिस टाइम, हमने इतनी मेहनत करी अपने अपने फील्ड्स में और आप अभी दिखाई दे रहे हैं जब हम इस कॉम्प्रोमाइज्ड कंडीशन में यहाँ पर अपने दुश्मन टाइप के इंसान के साथ खड़े हैं।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि मैं तो कब से इंतज़ार कर रहा था आने के लिए कि तुम चारों कब एक हो गए और मैं आऊँगा।
हम्म।
तो आखिर में तो इन चारों को भी एक ही होना है आपके भीतर। ये चारों योगी चार अलग योगी नहीं हैं, ये चार फॉर्म्स हैं जिनसे आप रेजोनेट करते हो। तो हमें समझना पड़ेगा वो कौन सी प्रवृत्ति है आपकी। किसी भी प्रवृत्ति के आप इन चार से बाहर नहीं हो सकते। इसमें से कोई एक है जो आपको सेटिस्फाई करेगा, वो ही है जो meditation फॉर्म आपको फ़ायदा करेगा और पहले दिन से करेगा, पहले सेशन से करेगा।
हम्म।
बस अगर आपने उसको टैप नहीं किया है तो आपको लग रहा है कि मेरे को फास्ट रिजल्ट नहीं मिल रहा, बहुत फास्ट रिजल्ट मिलेगा। जैसे स्ट्रेस तुरंत हो जाती है ना, वैसे ही ये भी तुरंत होगा। और जब हमारे सबकॉन्शियस में ये पैटर्न बैठता है, मेडिटेटिव पैटर्न, तो then that it naturally eliminates वो जितने भी पुराने सबकॉन्शियस में बिलीफ सिस्टम्स हैं ना, जो कि वहाँ नहीं होने चाहिए, ये उन सबको हटाएगा, सारा फियर फोबिया हटाएगा और बहुत ही साइंटिफिक टेक्निक से हटाएगा।
हम्म।
कैसे? आपके दिमाग के अंदर मैंने बताया था एक एमिगडेला पार्ट होता है।
हम्म।
अगर आप रेगुलर meditation करते हैं तो आपके दिमाग का वो एमिगडेला पार्ट छोटा हो जाता है।
वो पार्ट छोटा हो जाने के बाद में आपके अंदर से नेचुरली स्ट्रेस के लिए रिस्पॉन्स ही नहीं आता। मतलब पहले जिस चीज़ के लिए आपको बहुत चिंता हो जाती थी, अब हो सकता है आपको उस बात पे कोई चिंता ही ना हो, यार ठीक है कोई नहीं, तो आपके रिस्पॉन्सेज नेचुरली ही कम हो जाते हैं। इंस्टेड अगर आप बिल्कुल भी ऐसी किसी प्रैक्टिस से नहीं जुड़े हुए हैं, माइंड रिलैक्सेशन बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं करते हैं, लगातार स्ट्रेस में जाते हैं, तो एमिगडाला बड़ा हो जाएगा। पहले आपको टेन परसेंट कुछ होने पर, पर जितनी परेशानी होती थी, कल को वन परसेंट होने पर उतनी ही सेम लेवल की परेशानी होगी, क्योंकि एमिगडाला बड़ा हो गया, रिस्पॉन्स फास्ट देगा।
मैम, आप बच्चों के लिए भी वर्कशॉप करवाती है, बच्चों को meditation सिखाती हैं। ये कितना ज़रूरी है कि बचपन से ही meditation की प्रैक्टिस कराई जाए? ये आपके अकॉर्डिंग कितना इम्पोर्टेंट है? क्योंकि बहुत लोगों में इनर चाइल्ड ट्रॉमा होता है, तो क्या बचपन से अगर meditation प्रैक्टिस करें तो ये केसेस कम हो सकते हैं?
देखिए, अगर हम स्टैटिस्टिक्स को देखें तो 25% स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी और मेंटल डिसऑर्डर्स वो स्टार्ट हो जाते हैं at the age of 14।
Hmm.
75% mental health disorders शुरू हो जाते हैं by the age of 25। तो क्या हमें इनिशियली ही इसका रिस्पॉन्स, इसके लिए कुछ तैयारी करनी चाहिए? तो इसका जवाब हमेशा एक बड़ा हाँ है। आज हमारा एजुकेशन सिस्टम अभी भी ब्रिटिशर जो एजुकेशन सिस्टम था उसी को फॉलो कर रहा है, वरना पहले हमारे यहाँ सबसे पहले बच्चों को ध्यान ही करना सिखाया जाता था, उनको फोकस करना सिखाया जाता था।
हम्म।
कोई नहीं कहता था कि तुम फोकस के साथ पढ़ो, सब कहते थे तुम सिर्फ फोकस करो और जिस दिन तुम सीख गए फिर तुम्हें जो पढ़ना है पढ़ो, क्योंकि तब तुमने टेक्निक सीख ली कि पढ़ा कैसे जाएगा, ग्रहण कैसे करोगे। तो हमारा तो एक्चुअली में था ही प्रणाली ही वही। तो उस समय में ना चीज़ सीखी हुई चीज़ें आपके लिए बहुत अच्छी होती हैं। सारे पेरेंट्स को आज ये पता है कि अरे स्विमिंग सिखानी है बच्चे को तो वो भी गर्मी की छुट्टी में सिखा दो, बचपन में सिखा दो तो जल्दी सीख लेते हैं। आपको बॉक्सिंग के बारे में ये बात पता है, कराटे के बारे में ये बात पता है, डांसिंग, सिंगिंग, आर्ट, सबके बारे में ये बात पता है, सिर्फ ध्यान के बारे में नहीं पता है।
नहीं।
लेकिन एक्चुअली में अगर ध्यान भी उस एज में सिखा दिया तो जो आप इतना बच्चों के पीछे पड़े हुए हो कि तुम पढ़ते क्यों नहीं, पढ़ते क्यों नहीं, बच्चा परेशान है कि मैं तो इतनी देर पढ़ता हूँ, मेरे को इतना ही समझ में आता है, ये सारी प्रॉब्लम्स तो रिजॉल्व हो जाएंगी ना।
हम्म।
जितना आपको लगता है कि चलो एजुकेशन प्राइमरी है वो तो बहुत ज़रूरी है, एजुकेशन को ग्रहण करना, पहले आपके पेंसिल बॉक्स में क्या-क्या चीज़ें हैं वो आप बताओगे ना बच्चे को कि ये पेंसिल है, ये इरेजर है, इससे ये होता है, इससे स्केल से तुम लाइन खींचते हो।
हम्म।
वैसे ही आपका ये दिमाग है, इसको आप ऐसे इस्तेमाल करते हो, इस तरह से फोकस करते हो।
अगर आपको चाहिए कि आपका दिमाग फोकस्ड रहे तो छोटे बच्चों को करवाया जाता है एक सेवनटीन सेकेंड रूल कि सत्रह सेकेंड तक एक ही टॉपिक पे बात करेंगे। जैसे सत्रह सेकेंड का टिक हुआ तुरंत उसी टॉपिक के ऊपर फिर और सत्रह सेकेंड बात करेंगे। मतलब आप बात कर सकते हैं, आपको थॉट्स की भी आज़ादी है, पर टॉपिक कोई और नहीं आना चाहिए, टॉपिक यही रहेगा। मान लो अगर हम बलून्स की बात कर रहे हैं तो हम सिर्फ बलून्स की बात करते रहेंगे for multiple times. Breath work is also very very important for the childrens to be taught एकदम बचपन के एज में, क्योंकि आजकल बच्चों में बहुत आ, कम एज से ही इम्यूनिटी की प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। ब्रेथ से रिलेटेड प्रॉब्लम है, विजन की से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो meditation में आँखों की एक्सरसाइज भी करवाई जाती है बच्चों को, क्योंकि वो त्राटक करेंगे, फोकस करेंगे, तो वो कभी अपने प्यूपल को डायलेट कर रहे हैं, कभी रिलैक्स कर रहे हैं, ठीक है, तो उनकी आँखें ट्रेन हो जाती हैं, बेहतर हो जाती हैं।
हम्म।
ब्रेथ वर्क करने से बच्चों के अंदर ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाता है, तो उनकी ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है और उनके माइंड को प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन मिलता है, तो फिर बहुत अच्छा उनके लिए रहता है। क्योंकि बच्चे ना बहुत तेज़ी तेज़ी में सांस लेते हैं, देखिए आप एकदम जैसे कि कभी भी आप उनको देखिए डीप रिलैक्स्ड ब्रेथ नहीं लेते हैं बच्चे, हमेशा फास्ट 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 ब्रेथ लेते हैं, इसीलिए वो चंचल होते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर किसी भी चंचल व्यक्ति को आप डीप ब्रेथ करवा दीजिए, तुरंत वो शांत हो जाएगा। तो अगर आपको सिर्फ ब्रीदिंग भी आपने कंट्रोल कर ली, यू कैन कंट्रोल एवरीथिंग. तो बच्चों के लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोइंग द फैक्ट कि ये चीज़ इस्टेब्लिश करने में मुझे शायद अभी सालों लग जाएंगे कि ये बात एक्चुअली में लोगों को समझ में आ जाए, पर फिर भी मैं ओकेजनली जितना कर पाती हूँ, मैं बाल ध्यानम बच्चों को बुला करके उनको ध्यान अलग अलग एक्टिविटीज़ के माध्यम से सिखाती हूँ। पर बात वही है, आपको देखना पड़ेगा, वही चीज़ समझाना है एक छोटे बच्चे को अलग तरह से समझाओगे, बीस साल के व्यक्ति को अलग तरह से समझाओगे और चालीस साल के व्यक्ति को अलग तरह से। आपके बहुत तरीके हो सकते हैं, इंटेंशन आपका अगर प्योर है तो प्रकृति के पास सारे तरीके हैं, आपको सब मिल जाएगा।
हम्म। मैम आपने अ, अपने आप को, अपने ऑर्गेनाइजेशन को कुंजिका वर्ड से बहुत जोड़ा है, तो ये नाम की क्या इम्पोर्टेंस है आपके लाइफ में?
हम्म हम्म।
कुंजिका वर्ड को क्यों चुना आपने?
तो कुंजिका, हम लोग जब छोटे थे ना, तो हम लोग अगर कम समय में आपको पढ़ना है, पूरा करना है, तो हम लोग कुंजी आती थी, छोटी छोटी बुक्स होती थी, तो they are carrying the essence of the entire बड़ा वाला बुक का एक कुंजी बना देते थे।
हम्म।
तो जैसे अगर मैथ्स की कोई बुक है तो सारे फॉर्मूलेज और सब कुछ उस कुंजी में लिख दिए। तो कुंजी का बेसिक मीनिंग वो होता है कि एक छोटी सी की, की टू अनलॉक ये बड़ा वाला ताला।
और ऐसे ही जो हमारे ग्रंथ हैं, हमारे स्पिरिचुअल बुक्स हैं, उन सब के अंदर भी एक एक की मंत्रा के फॉर्म में दिया हुआ है। तो दुर्गा सप्तशती की जो कुंजी है उसको बोलते हैं कुंजिका स्त्रोतम। वो एक मंत्र है और उसका नाम है कुंजिका स्त्रोतम, यानी कि अगर आपने उसको पढ़ लिया तो आपको पूरा दुर्गा सप्तशती का पूरा जितना था वैभव प्रसाद वो सब मिल जाएगा।
Okay.
आपने काइंड ऑफ पूरी बुक ही पढ़ ली अगर आपने इतना पढ़ लिया तो। वो मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम ग्लौम हूम क्लीं जून स्वः ज्वालय ज्वालय ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ज्वल हंग संग लंग छंग फट।
हम्म।
ये है वो मंत्र। तो ये मंत्रा is covering the entire Durga Saptashati.
हम्म।
क्यों मैंने ये नाम से मैं अट्रैक्ट हुई? दो रीज़न है इसके। पहला, जब मुझे अपने पास्ट लाइफ सारे रिकॉल हुए, उसमें मुझे दिखा कि मैं अपने पिछले लाइफ में मैंने अनाहता चक्रा से बहुत ज़्यादा काम किए एंड फेमिनिन एनर्जी देवी को बहुत ज़्यादा फॉलो किया। तो मैं अपनी जर्नी यहाँ इस लाइफ में भी वहीं से ही शुरू करना चाहती थी, इसलिए मुझे समथिंग देवी से रिलेटेड चाहिए था। दूसरा जो है, I wanted it to be कि एक कुंजी, एक की होगी जो कि हर ताले की चाबी होगी, एक मास्टर की।
हम्म।
तो इसलिए मैंने उसका नाम कुंजिका रखा। और meditation तो ऑफ कोर्स आगे जुड़ ही गया।
हम्म।
तो ये नाम मुझे बहुत अट्रैक्ट किया था। और भी बहुत सारे नाम सोचे थे, पर इस नाम के आगे फिर और कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही थी। जो लोगो भी है वो भी ग्रीन कलर का है, अगर आप उसे ध्यान से देखेंगे उसमें अनाहता चक्रा भी बना हुआ है बीच में।
हम्म।
तो everything is related to that.
Yes ma'am, बहुत सारे टॉपिक्स हमने कवर किए हैं। मुझे पर्सनली बहुत कुछ सीखने को मिला, समझने को मिला, एंड I hope कि ऑडियंस को भी बहुत कुछ सीखने समझने को मिलेगी। जाते जाते लास्ट में आपसे, जैसे आपसे बहुत लोग मिलते होंगे, बहुत लोग अपनी परेशानी बताते होंगे, कुछ ऐसा कोई इंसिडेंट या फिर कोई ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन, कोई ऐसी स्टोरी है अभी आपको याद जो आप बता सकते हैं, छोटी सी कोई स्टोरी?
हम्म हम्म बहुत सारी ऐसी स्टोरीज़ हैं, मैं दो आपको बताना चाहती हूँ छोटी छोटी।
हम्म।
एक एक महिला मेरे पास आई थी, उनके हस्बैंड का अराउंड सिक्स सेवन इयर्स पहले देहांत हो गया था।
हम्म।
तो वो हमारी कम्युनिटी में ही रहती थी, उनकी she had to daughters, और कई सालों से उनको किसी ने मुस्कुराते हुए भी नहीं देखा था। तो वो पहले एकदम हाउसवाइफ के जैसे रहने लग गई थी, फिर अचानक से उनके हस्बैंड का देहांत हो गया। तो ये एक बहुत ही ट्रोमेटिक इवेंट था, पर उन्होंने हिम्मत जुटा करके कुछ नौकरी पकड़ ली, उनके रिलेटिव्स ने उनकी नौकरी लगवा दी एंड वो घर संभालने लग गई। पर उन्होंने कभी अंदर जा कर के अपने इमोशंस को रिविजिट किया ही नहीं, छोड़ दिया वैसे का वैसा, और वो धीरे धीरे करके उनकी हेल्थ को ख़राब करने लग गया।
हम्म।
तो मुझे याद है जब वो मुझे मिली थी तो उनके अंदर इतना अविश्वास था कि उनको ध्यान पे भी विश्वास था नहीं। फिर भी उन्होंने कहा कि मैं एक बार ट्राई कर लूँगी। दो चार महीनों तक वो टालती रहीं कि मैं नहीं आऊँगी, मैं नहीं आऊँगी। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं। और फिर उसके बाद एक दिन था, मुझे अचानक से ध्यान में वो दिखाई दी और मैंने उनको मैसेज किया कि अगले बैच में आप ज़रूर आ जाना।
हम्म।
वो मैसेज जितने कन्विक्शन से मैंने उनको लिखा था उतने ही कन्विक्शन से उन्होंने पढ़ भी लिया और वो आई अगले बैच में।
हम्म।
एक हफ्ते तक ध्यान में वो ध्यान में जाती थी और रोती थी।
हम्म।
अगले हफ्ते से जो है धीरे धीरे चीज़ें बदलने लग गई। आज की डेट में मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं और वो हर वक्त हंसती रहती हैं।
हम्म।
वो अपना पूरा ध्यान रखती हैं, इतना वेल मेंटेन्ड रहती हैं, खुश रहती हैं, उनके बच्चे बहुत खुश हैं। तो मैंने वहाँ पर एकदम जो इंसान जीवन से पूरी तरह से रूट हो गया हो, रिजेक्ट कर दिया हो, वहाँ से एक इंसान को वापस से उसको रीलिव करते हुए, फ्रेश स्टार्ट करते हुए देखा।
हम्म। हम्म।
ये एक meditation ने बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन लाया मैं कहूँगी।
हम्म।
दूसरा मैंने एक केस देखा था कि एक आईटी डायरेक्टर हैं एक कंपनी के, मैं रिवील नहीं कर सकती, लेकिन उनके साथ फोबिया का प्रॉब्लम था।
हम्म।
उनकी स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। वो जब मुझे मिले तो वो पिछले ग्यारह साल से दवाइयों पर थे एंग्जाइटी और फोबिया के लिए, और ये उनका डिटेक्ट हुआ कुछ ही समय शादी के बाद उनको जो है कुछ तो हार्ट में दर्द हुआ, पैल्पिटेशन।
हम्म।
उन्होंने किसी जगह घूमने गए थे, वहाँ के डॉक्टर को दिखाया, उन्होंने बोला कि अरे आपका तो हार्ट का कुछ प्रॉब्लम है, ज़्यादा आप सर्वाइव नहीं करेंगे और दिखाना पड़ेगा हमें हायर अथॉरिटीज़ में। तो ये तुरंत फिर अपने घर वापस लौट करके आ गए और उन्होंने अपने फैमिली डॉक्टर को दिखाया। उन्होंने कहा नहीं नहीं, वो गलत इंटरप्रिटेशन कर लिया डॉक्टर ने, ऐसा कुछ नहीं है। पर इनके मन में डर बैठ गया।
हम्म।
डर बैठने की वजह से ये चले गए हरिद्वार अपना नाड़ी वाले जो पंडित होते हैं उनसे अपनी पत्री निकलवाने। तो उन्होंने कहा कि देखो इतने साल की उम्र में तुम्हारी एक आंख एक्सीडेंट होगा, एक आंख खराब हो जाएगी, इतने साल में तुम्हारी दूसरी आंख खराब हो जाएगी, तुम डिपेंडेंट हो जाओगे और इतने साल की उम्र में तुम मर जाओगे।
हम्म।
अब ये इनको हो गया ट्रॉमा कि भाई ये होने वाला है मेरे साथ।
हम्म।
ये एक खतरनाक एंग्जाइटी थी और इनको काफ़ी डर लगने लगा। तो इन्होंने घर से बाहर निकलना कम कर दिया, बस ऑफिस तक जाएंगे आएंगे, ज़्यादा ट्रैवलिंग बंद कर दी, कहीं अब्रॉड जाना है वो सब कैंसिल कर दिए ट्रिप्स, बाहर नहीं जाना है। और जो टाइम उस नाड़ी गुरु ने बताया था पहली आंख का एक्सीडेंट, एक्चुअली में उस समय पर वो एक्सीडेंट हो गया और उनकी एक आंख ख़राब हो गई।
हम्म।
अब उनका विश्वास और गहरा हो गया और उनको अब फुल टाइम फियर हो गया। उन्होंने अब ऑफिस तक भी जाना बंद कर दिया, वो वर्क फ्रॉम होम पे आ गए।
हम्म।
उन्होंने कहा मैं निकल ही नहीं सकता। उनके पेरेंट्स पास में ही रहते थे, वो दूसरे शहर में जाकर उनसे भी नहीं मिल पाते थे।
हम्म।
इतनी ट्रॉमेटिक कंडीशन, उनके बच्चे उनके सामने बड़े होते जा रहे हैं, वो एक जगह अपने बच्चों के साथ बाहर नहीं जा पाते हैं। मुझे उन्होंने जिस दिन कॉल किया था उन्होंने अपनी ये कंडीशन बताई। उन्होंने कहा कि आप मेरी क्या मदद कर सकते हो? वैसे मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं है, मैं ग्यारह साल से दवाइयों पर हूँ, दवाइयाँ मेरी मदद नहीं कर पाई तो फिर मुझे नहीं लगता कुछ और कर पाएगा, बट फिर भी मेरी एक फ्रेंड ने कहा है तो मैं इसलिए कंसल्ट कर रहा हूँ।
हम्म।
मैंने कहा ठीक है आप आइए। मैंने पहले उनके साथ Hypnotherapy करी, फिर उन उन्होंने meditation करा काफ़ी समय तक। फिर मैंने कहा अब टेस्ट की घड़ी आ चुकी है, अब आपको जाना होगा कहीं बाहर।
हम्म हम्म।
पहली बार उन्होंने बुक करा गाड़ी और वो फिर से उनको पैल्पिटेशन हुआ, वो नहीं जा पाए।
हम्म।
फिर मैंने कहा नहीं कोई पास की ट्रिप करिए, जैसे ऋषिकेश, देहरादून, जयपुर टाइप की। फिर दोबारा उन्होंने प्लान किया एंड दिस टाइम जो है मैं उनके साथ कॉल पे बनी रही, मैं उनको रेकी हीलिंग भी दिया, मैं उनको ब्रेथ वर्क करवाती रही। मैंने कहा आप कर सकते हैं इस बार, और वो गए।
हम्म।
और अब वो कहीं भी जा रहे हैं, मतलब लिटरली उनके जो बच्चे थे वो सोनाली माता की जय और ऐसे ऐसे करके बोलने लगे, क्योंकि इतने सालों तक वो अपने पापा के साथ में कहीं बाहर नहीं जा पाए थे। It was a big transformation. उन्होंने कहा कि मैं डर, वो उन्होंने यही कहा था कि मैं इस डर के साथ ही मरना नहीं चाहता,
हम्म।
सबको ही मरना है एक दिन, मुझे पता है, लेकिन मैं डर डर के नहीं जाना चाहता हूँ कम से कम। तो अब वो सब जगह घूमते हैं। और पता है वो नाड़ी गुरु एक्चुअली में बहुत अच्छे थे, क्योंकि दूसरी आँख का भी एक्सीडेंट हुआ, उनके बताई टाइम पर ही हुआ, लेकिन इस बार इनको डर नहीं लगा और ये दस दिन के अंदर ठीक हो गए, कोई डिपेंडेंसी वगैरह नहीं हुई। मैंने उनको यही कहा था कि घटनाक्रम में जो लिखा है वो होगा, पर उस पर रिस्पॉन्स कैसे करेंगे वो आप डिसाइड करेंगे, वो कोई पंडित नहीं डिसाइड करेगा, वो आपकी डेस्टिनी भी नहीं डिसाइड करेगी, वो आप डिसाइड करेंगे। इतनी चेतना ईश्वर ने आपको दी है। तो ये दोनों स्टोरीज मुझे लगता है कि बहुत ही ट्रांसफॉर्मेटिव स्टोरीज हैं जिन्होंने meditation से अपनी लाइफ चेंज करी।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। Thank you so much ma'am यहाँ पे आने के लिए और इतनी सारी चीज़ें बताने के लिए। Thank you.
Thank you.
तो यह थी हमारी बातचीत Dr.Sonali Mishra जी के साथ। सोनाली जी के साथ हमने बहुत सारे टॉपिक्स कवर किए, जैसे meditation, spirituality, एंजाइटी क्या होती है, स्ट्रेस क्या होता है, बच्चों में meditation कितना इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ हमने चक्रास जैसे टॉपिक को भी कवर किया। उम्मीद है आपको ये एपिसोड बहुत पसंद आया होगा। अगर आप यह एपिसोड टीवी पर देख रहे हैं तो हमें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें, और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमें फॉलो करें। तब तक के लिए याद रखिए कि हमें ज़िंदगी काटनी नहीं, जीनी है, और ऐसे जीनी है कि लोग बोले Life Ho Toh Aisi.